हेलो सर्वेयर दोस्त, आज जानेंगे लाइका या Sokkia total station में SO Line का काम कैसे करें। लाइका या Sokkia total station में SO Line का पॉइंट मारने से पहले ये फंडा आपको जानना ज़रूरी है। ये अगर समझ गया तो आपका काम बहुत आसानी हो जाएगा। अब देख, ये हो गया फर्स्ट पॉइंट, ये सेकंड पॉइंट। जब भी हम लोग SO Line का काम करेंगे तो ध्यान दीजिएगा, अगर आप लाइन में पॉइंट मारेंगे उसके बाद अगर आपका रीडिंग माइनस में आता है तो मतलब वो पॉइंट आपका लेफ्ट साइड में होता है। ये अपना एल एच एस साइड है, ये आर एच एस साइड है, और ये डिसाइड होता है आपका फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट के हिसाब से। जो फर्स्ट पॉइंट का लेफ्ट साइड माइनस मतलब माइनस में होगा और सेकंड पॉइंट मतलब प्लस में होगा। और दूसरी बात है, फर्स्ट पॉइंट का अगर इधर आएंगे तो वो भी माइनस में होगा, अगर इधर जाएंगे तो प्लस में होगा। आपका जो ऑफसेट देना पड़ेगा या रीडिंग आएगा उसके हिसाब से। इसका शॉर्टकट फॉर्मूला यही है कि फर्स्ट पॉइंट का लेफ्ट साइड में माइनस होगा, राइट साइड में प्लस होगा, और पीछे माइनस होगा, फर्स्ट पॉइंट से पीछे माइनस होगा और फर्स्ट पॉइंट के सामने प्लस होगा। ये मेथड है, इसको ज़रूर याद रखना पड़ेगा आपको, तभी आप SO Line का काम इजीली कर सकते हो। तो मेनू में जाके आपको SO Line का ऑप्शन चूज करना पड़ेगा। नीचे SO Line का ऑप्शन है, SO Line stake out line, इसमें एंटर मारेंगे तो इसमें ओसी ऑक्यूपाइड ओरिएंटेशन है, यानी बैक साइड करना पड़ेगा। तो ऑलरेडी मेरा बैक साइड है तो मैं डिफाइन बेस लाइन में जा रहा हूँ। देख सकते हैं डिफाइन बेस लाइन में फर्स्ट पॉइंट मेरा ऑलरेडी इनपुट है, अगर नहीं है आपका तो इनपुट कर सकते हो, या लोड जाके जो सेव पॉइंट है उस पर आप देख सकते हो। ये हो गया मेरा सेकंड डिफाइन लाइन, यानी सेकंड वाला जो डिफाइन लाइन है उसका कोऑर्डिनेट है। दोनों को करके ओके करता हूँ तो आपका हॉरिजॉन्टल तो एच कैल्क माने दोनों के दरमियान जो डिस्टेंस है वो दिखा रहा है, और ये कांस्टेंट रखेगा 1.00। जाके सेट आउट लाइन और सेट आउट लाइन में दो ऑप्शन में है, सेट आउट पॉइंट और लाइन। तो मैं एक मेरा प्रोजेक्ट में एक बाउंड्री है, उसमें आर ओ डब्ल्यू है, तो उसके बीच में एक लाइन खींचेंगे SO Line से, माने सब लाइन ऑफसेट दे के। तो मेरा असिस्टेंट उधर खड़ा है उस बाउंड्री में मार्किंग करने के लिए। तो मैं SO Line के हिसाब से जो SO Line line offset मार के इसको मैं मार्किंग करूँगा, इधर भी मार्किंग करूँगा। तो ये बाउंड्री उतना तक अपना R O W right of way है।
मैं जूम करके दिखा देता हूँ। तो फिर स्क्रीन में आके देख सकते हैं, मैं इसको आप फोकस कर सकते हैं। तो मेज़र करके देखता हूँ कितना दूर है, तो इसको ई एस कर देता हूँ। देख सकते हैं ये तीन मीटर एक सौ इक्यानवे यानी तीन मीटर लगभग पीछे चला गया ज़्यादा, तो उसको तीन मीटर आगे आना पड़ेगा। तो मैं उनको बोलता हूँ तीन मीटर आगे आने के लिए। फिर उसको आप एक साथ जो वर्टिकल वाला हॉरिजॉन्टल वाला जो लॉक है उसको अनलॉक करके कभी भी कर सकते हो। SO Line में यही फ़ायदा है। फोकस करके फिर दोबारा मेजर कर रहा हूँ तो तीन सौ अभी भी पीछे है। यस करके देखता हूँ, फिर अब तेईस एम एम पीछे आगे आ गया है। तो ये था मेरा SO Line में। तो दोबारा मैं जो बाउंड्री उसको पॉइंट मार लेता हूँ लाइन में जाके। ऑफसेट में अगर दे सकते हैं तो आप माइनस करके पीछे दे सकते हैं, प्लस करके आगे दे सकते हैं। तो दूसरा पॉइंट मेजर किया तो एक मीटर सामने ज़्यादा आ गया, पीछे जाने के लिए बोलता हूँ, दोबारा मेजर करता हूँ। देख सकते हैं बाईस एम एम पीछे है, आगे आना पड़ेगा। तो यही था SO Line का काम। लाइन का काम हो जाने के बाद अब पॉइंट का काम करेंगे। डिफाइन फर्स्ट और सेकंड पॉइंट जो पहले दिखाया था सेम वैसे रखा हूँ। पॉइंट में जाके अब नीचे फर्स्ट वन कांस्टेंट रख सकते हैं और forty nine point two four nine में एक लाइन में एक आर ओ डब्ल्यू का मार्किंग करेंगे। तो ये SO Line ये कोऑर्डिनेट हो गया उसी पॉइंट का। तो मैं हॉरिजॉन्टल स्क्रू को घुमा के जीरो कर लेता हूँ और इसको जैसे स्टेक आउट करते हैं उसके हिसाब से इसको एकदम परफेक्टली जीरो जीरो रखना पड़ेगा। ये सब पॉइंट के हिसाब से काम होगा। पॉइंट में जब काम करेंगे वर्टिकल स्क्रू एकदम जीरो जीरो रहेगा। तो मैं फोकसिंग करके उस पॉइंट को मेजर कर लेते हैं। अभी वो दो सौ छियासी एम एम पीछे जाएगा। दोबारा अब जाके वो जीरो जीरो लगभग आ गया है, तो उस पर मैं मार्किंग करने के लिए बोल देता हूँ। ये लाइन में forty nine point two four nine में पॉइंट मारा। सेम अगर उसी के हिसाब से डिफाइन बेस लाइन में उसका ऑफसेट मारेंगे, first point second point same रख के देख सकते सेम टू सेम वही पॉइंट है। तो पॉइंट में जाके उसका ऑफसेट लाइन सेम रहेंगे forty nine point two four nine, उसी के बेस में जो फर्स्ट पॉइंट है उससे इतना डिस्टेंस दूरी में है और ऑफसेट रख देंगे तीस मीटर, यानी R O W to R O W to R O W साठ मीटर का डिस्टेंस है। सेंटर मान सकते हैं, ये अपना अलाइनमेंट रोड का सेंटर लाइन हो जाएगा। फर्स्ट पॉइंट से उनचास मीटर का दूरी में इसका सेंटर लाइन हो जाएगा।
हॉरिजॉन्टल स्क्रू को जीरो जीरो करके मैं मेजर कर लेता हूँ इसको। देख सकते हैं आप, एक मीटर दो सौ छप्पन एम एम सामने आएगा। ये अपना अलाइनमेंट है। तो दोबारा मेजर कर लेता हूँ। अभी भी दो सौ नब्बे पीछे चला गया ज़्यादा। दोबारा मार लेता हूँ फिर मेजर करके। तो अभी ये फ़िलहाल जीरो एक एम एम के आसपास है, मतलब वो मेरा पॉइंट हो गया। तो आज इस वीडियो में SO Line में जो दो ऑप्शन है, एसओ पॉइंट और SO Line, उसके जान गया। अब 49.249 माइनस करके देखता हूँ और माइनस थर्टी मीटर, तो आप टोटली मशीन घूम गया है, यानी वो जो फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट के सब जो अकॉर्डिंग वो पीछे चला गया और वो लेफ्ट साइड भी चला गया है। आप देख सकते हैं जो फर्स्ट पॉइंट था उससे पीछे चला गया। मशीन का जो आपका एंगल देख सकते हो पूरा तरह से पीछे चला गया। तो SO Line बेसिकली यही है, Topcon या sokkia Total Station का SO Line का काम यही था। अगर ये वीडियो आपको जानकारी पूर्वक लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, Survey Society को। कोई भी राय सुझाव आपका मन में है तो कमेंट ज़रूर कर लेना। तब तक के लिए धन्यवाद।